प्रश्न छः, निम्नांकित व्यंजकों का गुणनखंड निकालें। तो प्रश्न छः का पहला है एक्स स्क्वायर माइनस नौ एक्स प्लस आठ। यह है प्रश्न एक्स स्क्वायर माइनस नौ एक्स प्लस आठ। तो इस तरह का व्यंजक में अगर गुणनखंड निकालना है तो मध्य पद को तोड़ते हैं। तो यहाँ पे मध्य पद क्या है, माइनस नौ एक्स है, मध्य पद है माइनस नौ एक्स, तो माइनस नौ एक्स है मध्य पद में। तो मान लीजिए कि एक्स नहीं है तो क्या है, सिर्फ माइनस नौ, ठीक है। तो जोड़ करके कितना लाना है, माइनस नौ लाना है और गुना करके आठ लाना है, यानी जोड़ करके माइनस नौ एक्स लाना है और गुना करके आठ एक्स स्क्वायर लाना है, ठीक है। ये दोनों को गुना करके जितना होता है उतना लाना है, यानी आठ एक्स स्क्वायर गुना करके लाना है और माइनस नौ एक्स जोड़ करके लाना है जो मध्य पद है। तो हम लिखेंगे एक्स स्क्वायर, अब माइनस नौ एक्स है, ठीक है, तो पाँच चार नौ होता है, पाँच चार कितना होता है नौ, पाँच को चार से जोड़ने पे नौ होता है, लेकिन पाँच चौक बीस, अगर पाँच को चार से गुना किए तो कितना होगा बीस, लेकिन यहाँ पे क्या है आठ है, हमें चाहिए आठ। तो सात और दो को जोड़ेंगे तो सात दो नौ होता है, सात और दो को जोड़ने पे, लेकिन सात और दो को गुना करने पे चौदह आता है, हमें चाहिए आठ, तो ये भी नहीं होगा। तो क्या लेंगे, यहाँ पे लेंगे आठ एक नौ, आठ में एक जोड़ने पे कितना आता है नौ आता है, आठ में एक जोड़ने पे, और आठ गुना एक आठ, तो आठ और एक लेंगे क्योंकि आठ और एक जोड़ने पे नौ आता है और आठ गुना एक आठ। तो हम यहाँ पे लिखेंगे माइनस एक्स माइनस आठ एक्स, ठीक है, और यहाँ पे लिख देंगे प्लस आठ, प्लस आठ। तो माइनस नौ एक्स को इस तरह लिख लेंगे माइनस एक्स माइनस आठ एक्स, क्योंकि माइनस एक्स माइनस आठ एक्स क्या हो जाएगा माइनस नौ एक्स, क्योंकि आठ एक नौ, देखिए ये, ये जो एक्स है इसके आगे कुछ नहीं है तो एक है, ठीक है, तो एक एक्स नहीं लिखते हैं, सिर्फ एक्स लिखेंगे। तो आठ एक नौ हो गया, यानी माइनस आठ एक्स माइनस एक्स कितना हो गया माइनस नौ एक्स। तो यहाँ पे माइनस में था इसलिए दोनों माइनस में लेंगे, ये माइनस में है और गुना करने वाला प्लस में है तो दोनों माइनस में लेंगे क्योंकि गुना करने में प्लस चाहिए। तो देखिए माइनस आठ एक्स और minus x minus minus plus गुना में हो जाएगा, और आठ गुना एक आठ हो जाएगा, और एक्स गुना एक्स क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर, यानी आठ एक्स स्क्वायर चाहिए हमको गुना करके, तो ये दोनों गुना करके आ रहा है प्लस आठ एक्स स्क्वायर और जोड़ करके कितना आ रहा है माइनस नौ एक्स। तो इस तरह लिख लेंगे।
अब यहाँ पे एक्स स्क्वायर माइनस एक्स में, एक्स स्क्वायर माइनस एक्स में ये दोनों में जो सार्व गुणनखंड है दोनों का उसको कॉमन ले लेंगे। तो एक्स इसमें भी है, एक्स इसमें भी है, तो एक्स कॉमन ले लेंगे। तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर है, क्या है, एक्स स्क्वायर है, तो एक्स कॉमन ले लिए तो एक्स बच जाएगा, तो कोष्टक में एक्स लिख देंगे, माइनस, यहाँ पे माइनस का चिन्ह है तो माइनस देंगे। अब एक्स कॉमन ले लिए हैं, एक्स कॉमन ले लिए हैं तो यहाँ पे एक बचेगा, ठीक है। अब माइनस आठ एक्स प्लस आठ में देखिए आठ इसके साथ भी है और आठ यहाँ भी है, आठ एक्स के साथ भी गुना हो रहा है और आठ यहाँ भी है, तो आठ कॉमन हो जाएगा, यानी आठ दोनों का गुणनखंड है। तो यहाँ पे देखिए माइनस है तो माइनस आठ कॉमन ले लेंगे, तो माइनस आठ कॉमन ले लिए तो यहाँ पे एक्स बच गया कोष्टक के अंदर, और प्लस माइनस, देखिए ये दोनों चिन्ह मिलके क्या हो जाएगा, प्लस माइनस माइनस, तो हम यहाँ पे माइनस का चिन्ह देंगे और आठ कॉमन ले लिए हैं तो एक बच जाएगा यहाँ पे, कुछ नहीं, क्योंकि आठ कॉमन ले लिए, ये जो आठ है यहाँ पे आ गया है तो यहाँ पे क्या बचेगा, एक बचेगा। तो x गुना एक्स माइनस एक माइनस आठ गुना एक्स माइनस एक। अब एक्स माइनस एक एक्स के साथ भी गुना हो रहा है और एक्स माइनस एक आठ माइनस आठ के साथ भी गुना हो रहा है, तो एक्स माइनस एक को एक्स माइनस एक को कॉमन ले लेंगे, ठीक है, क्योंकि दो जगह है, तो एक्स माइनस एक कॉमन लेने पे क्या हो जाएगा, एक्स माइनस एक कॉमन ले लिए तो यहाँ पे एक बचा, तो एक्स गुना एक एक्स हो जाएगा, यहाँ पे एक्स लिख देंगे कोष्टक के अंदर, और एक्स माइनस एक यहाँ पे कॉमन आ गया है तो यहाँ पे क्या बचा, एक बचा इसके बदले, तो माइनस आठ गुना एक क्या हो जाएगा, माइनस आठ, यानी इसका गुणनखंड आ गया एक्स माइनस एक गुना एक्स माइनस आठ, तो x square minus x square minus नौ एक्स प्लस आठ का गुणनखंड क्या हो गया, एक्स माइनस एक गुना एक्स माइनस आठ। तो इस तरह से प्रश्न छः का पहला हल करेंगे। प्रश्न छः का दूसरा, तो दूसरा प्रश्न है एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स माइनस दस, यह है एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स माइनस दस। तो इसमें मध्य पद क्या है, माइनस तीन एक्स। तो इस तरह का प्रश्न में मध्य पद को तोड़ करके इसका गुणनखंड करते हैं तो क्या है, एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स माइनस दस, यानी मध्य पद है माइनस तीन एक्स, ठीक है। तो हम लिखेंगे यहाँ पे एक्स स्क्वायर अब यहाँ पे देखिए जो जिसको गुना करके लाना है माइनस में है, और जिसको जोड़ करके या घटा करके लाना है वो माइनस में है, ठीक है। तो दोनों माइनस में है तो हमको यहाँ पे घटा करके तीन लाना है, ठीक है, घटा करके तीन लाना है और गुना करके क्या लाना है, माइनस दस, यानी घटा करके माइनस तीन लाना है और गुना करके माइनस दस लाना है, ठीक है, क्योंकि दोनों माइनस में है, गुना करने वाला भी माइनस में है और जिसको मध्य पद भी माइनस में है, तो घटा करके लाना है। यानी चार में से अगर एक को घटा दे तो तीन आता है, चार में से एक को घटा दे तो तीन आता है, लेकिन चार गुना एक चार होता है, हमें चाहिए दस, तो किसको घटाएंगे, यानी पाँच में से दो घटाएंगे, तो पाँच में से दो घटाने पे कितना आता है, तीन आता है। पाँच में से दो घटाने पे क्या आता है, तीन, और पाँच को दो से गुना करने पे दस आता है, यानी पाँच और दो को लेंगे, ठीक है, तो हम क्या लेंगे, पाँच एक्स और दो एक्स, क्योंकि यहाँ पे एक्स में है, देखिए तीन एक्स है तो एक्स के रूप में लेंगे, और यहाँ पे लिख देंगे माइनस दस, क्या लिख देंगे, माइनस दस, ठीक है। अब चिन्ह कौन सा लगाएंगे इन दोनों, कौन प्लस में होगा कौन माइनस में होगा, ये कैसे पता लगेगा, तो देखिए यहाँ माइनस तीन एक्स है, ये जो आ रहा है घटाने पे ये माइनस में है, यानी बड़ा वाला संख्या, तो पाँच और दो में कौन बड़ा है, पाँच बड़ा है, तो बड़ा वाला संख्या माइनस में होगा, क्योंकि देखिए यहाँ पे माइनस में आ रहा है घटाने पे, और ये प्लस में होगा छोटा वाला संख्या, तभी दो में से पाँच को घटाएंगे तो माइनस में उत्तर आएगा, दो में से पाँच घटेगा तो माइनस तीन, ठीक है, क्योंकि बड़ा संख्या के साथ माइनस लेना होगा, तभी पाँच में से दो गया तीन और बड़ा संख्या के साथ माइनस है तो माइनस, और देखिए गुना करके हमें कितना लाना है, माइनस दस एक्स स्क्वायर माइनस दस एक्स स्क्वायर, तो देखिए प्लस माइनस क्या हो जाएगा, माइनस गुना में, और पाँच दूना दस एक्स गुना एक्स एक्स स्क्वायर, ठीक है, तो माइनस दस एक्स स्क्वायर हमें गुना करके लाना है और घटा करके माइनस तीन एक्स, तो माइनस पाँच एक्स प्लस दो एक्स क्या हो गया, माइनस तीन एक्स, ठीक है। तो इस तरह से माइनस तीन एक्स को हम इस तरह से तोड़ लेंगे। अब यहाँ पे एक्स स्क्वायर माइनस पाँच एक्स में, एक्स स्क्वायर माइनस पाँच एक्स में दोनों का सार्व गुणनखंड एक्स है, क्योंकि एक्स यहाँ भी है और एक्स यहाँ भी है, तो एक्स कॉमन ले लेंगे। तो एक्स कॉमन लेने पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे एक्स स्क्वायर है तो एक्स कॉमन लिए हैं, तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर है, यहाँ पे एक्स कॉमन लिए हैं तो एक्स बच जाएगा कोष्टक के अंदर। अब देखिए एक्स कॉमन ले लिए तो यहाँ पे माइनस पाँच हो जाएगा। अब दो एक्स माइनस दस में प्लस दो एक्स माइनस दस में, दो के पहाड़ा में दस आता है, दो के पहाड़ा में दस आता है, तो इन दोनों में सार्व गुणनखंड क्या हो गया, यहाँ पे प्लस दो, दो गुना एक दो और दो पचे दस, यानी दो हो गया दोनों का सार्व गुणनखंड। तो यहाँ पे प्लस है तो प्लस दो कॉमन ले लेंगे, तो प्लस दो कॉमन लेने पे एक्स बच जाएगा कोष्टक के अंदर, क्या बच जाएगा एक्स, तो हम यहाँ पे लिख लेंगे एक्स, ठीक है। देखिए प्लस दो कॉमन लेने पे एक्स बच गया। अब ये चिन्ह और ये चिन्ह मिल, मिल के क्या हो जाएगा, माइनस प्लस, देखिए माइनस प्लस माइनस प्लस क्या हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस माइनस, और दो पचे दस होता है, यहाँ पे दस है तो दो पचे यानी पाँच लिख देंगे यहाँ पे, क्योंकि दो पचे दस होता है। तो x माइनस पाँच एक्स के साथ भी गुना हो रहा है और x माइनस पाँच दो के साथ भी गुना हो रहा है, ठीक है। तो x माइनस पाँच दो जगह है तो x माइनस पाँच को कॉमन लेंगे, यानी पहले लिख लेंगे। तो देखिए x माइनस पाँच हम कॉमन ले लिए तो यहाँ पे एक बचा, तो एक गुना x कितना हो जाएगा x, ठीक है, यहाँ पे x है तो x गुना एक x हो जाएगा। अब x माइनस पाँच कॉमन ले लिए तो यहाँ पे एक बचा तो दो गुना एक क्या हो जाएगा दो, यानी इसका गुणनखंड आ चुका है, इसका उत्तर x माइनस पाँच गुना एक्स प्लस दो, ठीक है। तो एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स माइनस दस का गुणनखंड क्या हो जाएगा, एक्स माइनस पाँच गुना एक्स प्लस दो। तो इस तरह हम प्रश्न छः का दूसरा हल कर लेंगे। प्रश्न छः का तीन, तो प्रश्न है बाई स्क्वायर माइनस छः बाई माइनस सोलह, यह है प्रश्न। तो इसका भी हमें गुणनखंड निकालना है, तो इसका हमें क्या करना है, गुणनखंड करना है। तो इस तरह का प्रश्न में मध्य पद को तोड़ करके हम गुणनखंड करते हैं। तो लिख लेंगे यहाँ पे बाई स्क्वायर। अब यहाँ पे देखिए जिसको गुना करके लाना है तो इस तरह का गुणनखंड में क्या करते हैं, मध्य पद यानी बीच वाला जो पद है उसको या तो जोड़, यानी इसको तोड़ते हैं किस तरह से कि जोड़ने पे या घटाने पे माइनस छः आ जाए और गुना करने पे माइनस सोलह आ जाए। तो देखिए जिसको गुना करना वो माइनस में है और जिसको जोड़ कर या घटा करके लाना है यानी मध्य पद भी माइनस में है और गुना करके जिसको लाना है वो भी माइनस में है, तो घटा करके हमें छः लाना है, ठीक है। जब दोनों माइनस में हो तो घटा करके क्या लाना है, छः लाना है।
तो घटा करके छः लाना है। अगर हम नौ में से तीन घटाते हैं तो छः आता है, नौ में से तीन घटाने पे क्या आता है छः, लेकिन नौ और तीन को गुना करते हैं तो क्या आ जाएगा सत्ताईस, हमें चाहिए सोलह। तो आठ और आठ में से दो घटाने पे क्या आता है छः, आठ में से दो घटाने पे छः आता है और आठ दूना सोलह, यानी आठ और दो लेंगे तो यहाँ पे ले लेंगे आठ बाई और दो बाई और माइनस सोलह को हम यहाँ पे लिख लेंगे इस तरह से। अब देखिए कौन प्लस में होगा कौन माइनस में होगा, तो यहाँ देखिए माइनस में है, यानी जिसको घटा कर घट घटा करके लाना है वो माइनस में है। तो आठ और दो में बड़ा संख्या कौन है, आठ है, तो इसको माइनस में रहना होगा क्योंकि माइनस में उत्तर आ रहा है घटा करके, तो बड़ा संख्या को माइनस में ले लेंगे तो छोटा संख्या हो जाएगा प्लस में। अब देखिए माइनस आठ बाई प्लस दो बाई क्या हो जाएगा, माइनस छः बाई, माइनस आठ बाई प्लस दो बाई क्या होगा, माइनस छः बाई और गुना करके आठ दूना सोलह, आठ दूना सोलह, ठीक है। तो यहाँ पे माइनस आठ बाई प्लस दो बाई, माइनस आठ बाई प्लस दो बाई गुना करेंगे तो देखिए आठ दूना सोलह प्लस माइनस माइनस, हमें माइनस में चाहिए, क्या में चाहिए माइनस में, तो प्लस माइनस माइनस होता है और आठ दूना सोलह और बाई गुना बाई बाई स्क्वायर, यानी हमें गुना करके कितना लाना था माइनस सोलह बाई स्क्वायर, ठीक है। तो आ रहा है ये दोनों गुना करके माइनस सोलह बाई स्क्वायर और घटा करके कितना लाना है माइनस छः बाई, तो माइनस आठ बाई प्लस दो बाई क्या होगा माइनस छः बाई, आठ में से दो गया छः यानी छः बाई, और बड़ा वाला संख्या माइनस में लेंगे तभी माइनस में आएगा, तो गुना करके हमें लाना है माइनस सोलह बाई स्क्वायर और घटा करके लाना है माइनस छः बाई, तो इस तरह ले लेंगे माइनस आठ बाई प्लस दो बाई। अब यहाँ पे बाई स्क्वायर माइनस आठ बाई में, बाई स्क्वायर माइनस आठ बाई में बाई दोनों का सार्वगुणनखंड है क्योंकि बाई इसमें भी है बाई इसमें भी है, तो बाई को कॉमन ले लेंगे। क्या करेंगे, बाई को कॉमन लेंगे, तो यहाँ पे बाई स्क्वायर है यानी कोष्टक के अंदर बाई बच जाएगा। अब बाई कॉमन ले लिया तो यहाँ पे माइनस आठ, ठीक है। अब ये दोनों में क्या सार्वगुणनखंड है दोनों का, दो बाई माइनस सोलह में, तो दो के पहाड़ा में आता है सोलह, दो अठी सोलह, ठीक है। तो दो से दो हो जाएगा इन दोनों का गुणनखंड सार्वगुणनखंड, तो दो कॉमन ले लेंगे। तो देखिए यहाँ पे प्लस में है दो, तो प्लस दो कॉमन ले लेंगे, तो यहाँ पे क्या बच जाएगा बाई बच जाएगा कोष्टक के अंदर। अब यहाँ पे क्या चिन्ह देंगे, तो minus plus minus plus minus plus minus होता है तो माइनस लिख लेंगे यहाँ पे, और दो अठी सोलह यानी आठ लिख लेंगे यहाँ पे, ठीक है। अब बाई माइनस आठ जो है बाई के साथ भी गुना हो रहा है और बाई माइनस आठ दो के साथ भी गुना हो रहा है, तो बाई माइनस आठ दो जगह है तो इसको कॉमन ले लेंगे, तो बाई माइनस आठ कॉमन हो गया। तो बाई माइनस आठ जब कॉमन हो गया तो यहाँ पे क्या बचा, यहाँ पे एक बचा, तो बाई गुना एक बाई हो जाएगा कोष्टक के अंदर। अब यहाँ पे तो बाई माइनस आठ को कॉमन ले लिए तो यहाँ पे एक बचा, तो दो गुना एक दो हो जाएगा और प्लस दो है तो प्लस दो लिख देंगे, यानी इसका गुणनखंड यानी इसका उत्तर कितना आ गया, बाई माइनस आठ गुना बाई प्लस दो। तो बाई स्क्वायर माइनस छः बाई माइनस सोलह का गुणनखंड क्या हो गया, बाई माइनस आठ गुना बाई प्लस दो। तो प्रश्न छः हम इस तरह से हल करेंगे।